आप सभी लोगों का वेलकम है हमारे यूट्यूब चैनल पे Gardening boy पे। तो आज मैं आपको एक ऐसा पौधा दिखाने वाला हूँ और ऐसा पौधा आपने अभी इसके बारे में ज़्यादा नहीं रिसर्च की होगी। कई लोग जानते होंगे और कई लोग नहीं जानते हैं। जो लोग जानते हैं उन्होंने ये पौधा अपने घर में लगा रखा है। जिन्हों जो नहीं जानते इस पौधे के बारे में कि इस पौधे का क्या बेनिफिट है, तो वो इस पौधे को नहीं जानते हैं। तो ये वीडियो आप लास्ट तक देखिए, आप इस पौधे को ज़रूर लगाएँ अपने घर में। कई लोग इस पौधे को वास्तुशास्त्र के हिसाब से लगाते हैं। इस पौधे को घर में लगाना बहुत ही शुभ होता है, बहुत ही लक्की होता है। तो वो प्लांट आपको लेके चलता हूँ स्क्रीन पे, तो दिखाते हैं वो प्लांट, वो कौन सा प्लांट होने वाला है तो दिखाते हैं। मैं अपना बैक कैमरा जो है अपने कैमरे का वो ऑन करता हूँ, फिर वो प्लांट आपको दिखाता हूँ। तो तो देख सकते हैं वो पौधा है ये ये तो इसका नाम जो मैं आपको बता दूं वो है Araucaria. इस प्लांट को Araucaria कहते हैं। और ये प्लांट जो है कि बहुत ही शुभ माना जाता है, लक्की माना जाता है। कई लोग इस प्लांट को अपने गेट पे लगाते हैं। तो इस प्लांट को गेट पे लगाना जो कि बहुत ही शुभ होता है। तो आप इस प्लांट को अपने घर पे, अपने गेट पे ज़रूर लगाएं। कई घरों में जो कि हमेशा लोग परेशान रहते हैं, बीमार रहते हैं, तो वो लोग इस प्लांट को ज़रूर लगाएं। प्लांट बहुत ही लक्की और शुभ होता है। और जो Araucaria जो मैं नाम बता रहा हूँ, कई लोग जो हैं कि इस नाम को नहीं जानते होंगे। तो इस प्लांट को हमारे इंडिया में एक और नाम से जाना जाता है जिसे कहते हैं क्रिसमस ट्री। तो आप देख सकते हैं ये प्लांट आपको अपने किसी भी नर्सरी पे आसपास आपको मिल जाएगा। इस प्लांट को क्रिसमस ट्री के नाम से जानते हैं। इस प्लांट को आप अपने गेट पे लगा सकते हैं। ये जो आप प्लांट देख रहे हैं, आप इसके दो प्लांट अपने गेट पे अगल-बगल लगा सकते हैं और काफ़ी शुभ प्लांट होता है। तो आप इस प्लांट को ज़रूर लगाएं। देख सकते हैं इसकी कुछ पत्तियां जो लीव्स हैं वो आपको इस तरह की देखने को मिलेगी। और इस प्लांट की आपको केयर करनी है, इसको डेली आपको इसको शावरिंग करनी है, यानी कि इसे फुहारे से इसको नहलाना है, ना कि आप इस पे डायरेक्ट पानी डाल दें। इसे फुहारे से आपको डेली नहलाना है, जैसे कि बारिश होती है। तो ये प्लांट आपका बहुत ही हरा भरा रहेगा। कई लोगों की शिकायत है कि उनका ये प्लांट हरा भरा नहीं रहता है, तो उसका कारण यही है कि जब ये प्लांट हमारे गेट पे रहता है तो कई जगह ऐसी होती है जहाँ धूल मिट्टी बहुत आती है और इस प्लांट की लीव्स को जो है डैमेज कर देती है। तो जब भी ये प्लांट आप इसको डेली शावरिंग करते रहेंगे तो ये प्लांट आपका ग्रो होता रहेगा। इसकी कोई ज़्यादा केयर नहीं है। तो आप इसको Araucaria के नाम से किसी भी नर्सरी से आप ले सकते हैं।
और बाकी अगर इसको आप सिंपल भाषा में कहें तो क्रिसमस ट्री के नाम से जाना जाता है। तो आप देख सकते हैं किस पोट में लगा हुआ है। तो ये है मिट्टी के पोट में और जिसका साइज आपको पाँच से छः इंच दिख रहा है। तो आप इसे दस इंच के गमले में लगा सकते हैं। जैसे जैसे आपके प्लांट की हाइट बढ़ती है तो आप इसे बड़े गमले में शिफ्ट कर दें। तो आज की वीडियो आपको कैसे लगी? अगर अच्छी लगी तो लाइक करें, इस चैनल पे इसी तरह की वीडियो के लिए सब्सक्राइब करें। तो मिलते हैं आपको जल्दी एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक अपना ख्याल रखें।